नमस्कार साथियों, मैं डॉक्टर राजीव सिंह अपने चैनल अनुभूति में आप सबका एक बार फिर से स्वागत करता हूं। और साथियों, आज हम जिस चर्चा को लेकर यहां पर फिर से हाजिर हुए हैं वो पशुपालन जगत की एक ऐसी समस्या है जो कभी ना कभी पशुपालक भाई फेस करते हैं। और वो समस्या क्या है? Calving यानी बच्चा देने के जस्ट पहले या उसके बाद कई बार ऐसा होता है कि जो पशु का अयन है, जो उसका लेवा है, इंग्लिश में हम उसे अडर कहते हैं, उसमें काफ़ी अचानक काफ़ी स्वेलिंग आ जाती है और उसके आसपास उस अडर के आगे भी हम देखते हैं तो वहाँ पानी जैसा भरा होता है, एक स्वेलिंग हो जाती है पूरा। तो बोलते हैं भाई इसने बहुत ज़्यादा थन कर लिया है या इसने इतना ज़्यादा इसका अयन हो गया है कि पहले तो किसान सोचता है कि शायद ये बहुत अच्छा मिल्क देने की निशानी है, पर वो इस आ, उसका जो विकराल रूप को देखकर कई बार डर जाता है। कई बार बहुत विकराल नहीं होता, आगे जरा सा हिस्सा दिखाई देता है जहाँ सूजन होती है, तो लोग उसके लिए भी परेशान होते हैं। तो क्या है ये udder edema? तो साथियों, आज हम ये समझेंगे कि udder edema जो है ये क्या है, ये जो अयन में जो सूजन आती है ये क्यों आती है, ये ना आए इसके लिए हम क्या उपाय करें, और अगर ये आ जाती है तो हम ऐसे कौन से उपाय करें जिससे ये ठीक हो जाए, आसानी से ठीक हो जाए और किसी बीमारी की शक्ल न लेने पाए। पहले मैं आपको ये भी बता दूं कि अगर ये udder edema समय रहते नहीं ठीक किया जाता है तो एक तो पहले इससे पशु को बड़ा डिस्कम्फर्ट होता है, उसको बैठने में, चलने फिरने में दिक्कत आती है। और फिर दूसरी बात ये होती है कि ये udder edema आपके पशु को mastitis के लिए प्रीडिस्पोज करता है, एक कारण बनता है कि उसको thanaila या mastitis हो जाए। तीसरा एक और नुकसान ये होता है कि कई बार मिल्क प्रोडक्शन, क्योंकि इसमें प्रेशर सा क्रिएट रहता है अयन पे, तो एक मिल्क जो प्रोडक्शन है वो भी धीरे धीरे कम हो जाता है। ये जो तीन नुकसान मैंने आपको बताए ये हमारे लिए पशुपालकों के लिए काफ़ी घाटे का सौदा साबित हो सकते हैं। इसलिए हम इस udder edema को समय रहते ही ठीक करें। तो सबसे पहले जानते हैं कि ये होता क्यों है। एक सीधी सी बात है कि ये ज़्यादातर ये देखा जाता है जो प्राइमी पेरस एनिमल है, यानी जो पहली बार बच्चा देता है, उनमें ये udder edema ज़्यादा दिखता है। ब्याने के कुछ दिन पहले दिखाई देने लगती है स्वेलिंग, और ब्याने के कुछ दिन बाद कई पशुओं में दिखाई देने लगती है। हफ्ते दो हफ्ते रहती है और उसके बाद ठीक हो जाती है, लेकिन कई पशु में ये लगातार बनी भी रहती है अगर इसे हम समय रहते ठीक नहीं करते हैं। तो ये क्यों होता है? तो हमें ये देखना चाहिए कि जो मिल्क वेन होती है पशु के, अगर हम देखते हैं तो अयन की तरफ जाती हुई एक खून की मोटी नस होती है, मिल्क वेन उसे बोलते हैं। और पशुपालक भाई जब पशु खरीदने जाते हैं तो ये देखते हैं कि जिस पशु की मिल्क वेन जितनी अच्छी होती है वो आ, उसका अच्छा दूध होगा, ये सोचकर उसकी मिल्क वेन भी पे ज़रूर नज़र डालते हैं। तो ये मिल्क वेन पशु के अयन में जो ब्लड आ रहा है उससे जुड़ी हुई है। और होता क्या है, जब पशु के calving के, हमारी गाय है, हमारी भैंस है, उसके बच्चा देने के दो ढाई हफ्ते रह जाते हैं, उसके पंद्रह सत्रह दिन रह जाते हैं, तो उस समय जो ब्लड का फ्लो है वो उस अयन में लगभग तीन गुना या इससे ज़्यादा बढ़ जाता है। अचानक ब्लड सप्लाई बहुत बढ़ गई और अगर उसका वैस्कुलेचर जो है, अंदर उसकी जो ब्लड वेसल्स हैं वो इस हिसाब से एक तरफ से ब्लड बहुत तेज़ी से आ रहा है और अगर दूसरी तरफ इतनी तेज़ी से नहीं निकल पा रहा है उसकी ब्लड वेसल्स की थिकनेस की वजह से, उसकी ल्यूमेन साइज ना डेवलप होने की वजह से, तो क्या होगा, उसके आसपास जो है उस प्रेशर की वजह से उसके आसपास फ्लूइड जमा होने लगेगा, पानी जैसा जमा होने लगेगा, जिसे हम udder Edema कहते हैं। ये सबसे बड़ा कारण है। बहुत सारे कारण न्यूट्रिशनल भी हैं आ, कि आपके पशु की डाइट में अगर साल्ट ज़्यादा है, नमक ज़्यादा है, तो ये भी एक वजह हो सकती है। आपके पशु की डाइट में अगर प्रोटीन कम है तो ये भी एक वजह हो सकती है, क्योंकि प्रोटीन जब आपके पशु के ब्लड में कम होगा, प्लाज्मा में प्रोटीन कम होगा, तो उस समय भी ये इंटरस्टिशियल फ्लूइड यानी जो आ, बाहर इंटरसेलुलर फ्लूइड कह लें कि वहाँ पे जमा होने लगेगा पानी और हमें udder Edema की शक्ल में दिखेगा। तो ये तो बात थी कि udder Edema कैसे हो रहा है, इसके मुख्य कारण क्या हैं, पर हम इसे ठीक कैसे करेंगे। तो हमें इसको ठीक करने के लिए एलोपैथी में सिंपल सी बात है कि वो पानी जैसा वहाँ पे जमा हो रहा है, तो और दूसरा ये एलर्जिक भी कई बार होता है, तो हमें इसे एक एंटी एलर्जिक देना है। एंटी एलर्जिक या एंटी हिस्टामिनिक जिसे हम कहते हैं, जिसमें क्लोरफेनरामीन है, फेनरामीन है, ये हमें इसे अपने पशु को देना है। और साथ ही साथ हमें उसे एक अच्छा डायूरेटिक देना है। डायूरेटिक ऐसी दवाइयाँ होती हैं जो आपके पशु का यूरिनेशन बढ़ा देती हैं, उसको बार बार वो यूरिन करता है और इसके साथ जो एक्सेस फ्लूइड होता है बॉडी से वो निकालने की एक प्रोसेस शुरू रहती है उसमें। कि कई बार जो बहुत सीवियर केसेस होते हैं वहाँ पर हमें ज़रूरत पड़ती है कि हम कॉर्टिकोस्टेरॉइड, किसी स्टेरॉइड का यूज़ करें, डेक्सामेथासोन, बीटामिथासोन या आइसोफ्लूप्रिडोन, इस तरह के साल्ट्स का यूज़ करें। लेकिन आज मैंने जो वीडियो बनाया है ये इन दवाइयों के लिए नहीं बनाया है। ये दवाइयाँ तो आपके जो डॉक्टर हैं, आपके वेटनरी आसपास के वेटनरी सर्जन या जो लोग आपको ट्रीट करते हैं, वो ये दवाइयाँ या हो सकता है इससे ज़्यादा दवाइयाँ लगा दें, जिसकी बहुत बार कई बार ज़रूरत भी नहीं होती, क्योंकि ये एक फिजियोलॉजिकल कंडीशन है, ये mastitis नहीं है। लेकिन आज मैं आपको जो दवा बताने जा रहा हूँ वो दवाइयाँ आप दो दवाइयाँ लाकर अपने घर में रख लें और अगर आपकी कोई हीफर यानी जो पहली बार बच्चा देने वाली गाय है या कोई भैंस है जिसको ऐसी दिक्कत आने की संभावना हो सकती है, तो ये दवाइयाँ आप दें और आप देखेंगे कि बड़ा आराम से आपने इसे क्योर कर लिया बिना किसी इंजेक्शन के, बिना किसी दवाइयाँ के। वो दवाइयाँ क्या हैं? पहली दवा है, नोट कर लें हमारे पशुपालक भाई, एपिस मेलिफिका। एपिस नाम से जो ये दवा आती है एपिस मेलिफिका, ये बड़ी कॉमन दवा है जो आपको हर जगह मिल जाएगी। आपको थर्टी या दो सौ पोटेंसी में ले सकते हैं। मैं आपको सलाह दूंगा कि आप इसे थर्टी पोटेंसी में लें, एपिस मेलिफिका। और दूसरी दवा है जो मैंने अपने पिछले वीडियो में भी जिसका जिक्र किया था, वो थी अर्टिका अरेंस, ये भी हम थर्टी पोटेंसी में लेंगे। तो हम एपिस और अर्टिका अरेंस दोनों ये दवाइयाँ ले लेंगे। हम दोनों दवाइयाँ मिक्स भी कर सकते हैं और अगर अलग-अलग वायल हम दस एम एल के लिए आएँ तो अलग-अलग भी ले सकते हैं। और दोनों दवाइयों से हम दस दस बूंद दवा जो है इसको हर दो घंटे बाद देंगे। अगर ज़्यादा दिक्कत है तो हम इसे हर दो घंटे बाद देंगे। शुरुआत में हम इसकी तीन या चार डोज जब डोजेज़ हम इसकी दो दो घंटे बाद देखते हैं, दे देते हैं तो पशु को बहुत जल्दी आराम हो जाता है। और उसके बाद हम इसे दिन में तीन बार या चार बार पर आ सकते हैं अगले दिन से। तो ये दो दवाइयाँ आप लोग याद कर लें जो आपको आप, आपके पशु को udder edema से तुरंत राहत दिलाएंगी। एपिस और अर्टिका अरेंस, इनका यूज करें और जो नतीजे आते हैं या आप इसका जैसा भी फीडबैक हो, अच्छा या बुरा, जो भी आप महसूस करते हैं वो मेरे इस चैनल वीडियो के कमेंट बॉक्स में जाकर ज़रूर शेयर करें। धन्यवाद। अपने अगले वीडियो में फिर किसी अपनी नई चर्चा के साथ मैं आपसे मिलूंगा। नमस्कार।